ध्यान देने योग्य जरूरी बातें अपना कीमती समय निकालकर अवश्य पढ़ें। नंबर एक, सूजी को रोज खाने से हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। नंबर दो, गाजर का हलवा खाने से गुर्दे की पथरी टूटकर निकल जाती है। नंबर तीन, बासी रोटी खाने से दांतों में ठंडा गर्म लगने की बीमारी दूर हो जाती है और दांत मजबूत हो जाते हैं। नंबर चार, दाईं तरफ करवट लेकर लेटने से जल्दी नींद आ जाती है। नंबर पाँच, लकड़ी की आग से बना खाना खाने से आप ज़्यादा सेहतमंद रहते हैं। नंबर छः, शाम को मीठा ना खाओ बल्कि कड़वा खाओ, जो सेहत के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर सात, स्मोकिंग और शराब का सेवन करने से दाढ़ी के बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। नंबर आठ, बालों पर कंघी न करने से बाल बहुत जल्दी गिरते हैं। नंबर नौ, बच्चों को दलिया खिलाने से उनके वजन को बढ़ाने में मदद मिलती है। नंबर दस, दलिया में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, जो बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाने के साथ मांसपेशियों में होने वाले दर्द में भी राहत मिलती है। नंबर ग्यारह, शाम को प्याज का सेवन करने से बवासीर जैसी बीमारी हो सकती है। नंबर बारह, जिन औरतों की उम्र 40 से 45 के बीच है उनको चुकंदर ज़्यादा खाना चाहिए। नंबर तेरह, ज़्यादा टॉफ़ी खाने से दांतों की समस्या बढ़ सकती है। नंबर चौदह, कुम्हार की काली मिट्टी में जरा सा देसी घी मिलाकर सूजन वाली जगह पर लगाओ, सूजन जड़ से खत्म हो जाएगी। नंबर पंद्रह, कोई जहरीली चीज़ मुंह में चली जाए तो तुरंत नमक खा लो, जहर भी बेअसर हो जाएगा। नंबर सोलह, अगर आपका बच्चा मिट्टी खाता है तो उसको केला और शहद मिलाकर दें, मिट्टी खाना छोड़ देगा। नंबर सत्रह, पानी कम पीने से दिमाग की नसों में खून के थक्के जमने लगते हैं। इससे दिमाग पर प्रेशर ज़्यादा पड़ता है, जिससे बेहोशी भी आ सकती है। इसलिए हमको कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। इससे हमारे आधे से ज़्यादा बीमारियां दूर हो जाती हैं। नंबर अट्ठारह, काली किशमिश किडनी की पथरी को होने से रोकती है, इसलिए काली किशमिश भी खाया करें। नंबर उन्नीस, चुकंदर के पत्तों को उबालकर सर धोने से सर की खुश्की दूर हो जाती है। नंबर बीस, जो लोग रात में देर से सोने के आदी होते हैं उनकी टांगें समय से पहले कमज़ोर हो जाती है।
नंबर इक्कीस, सुबह नाश्ते के बाद दो अंजीर खाने से लिकोरिया की बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। नंबर बाईस, बच्चों को अक्सर दस्त, उल्टी, गैस और पेट दर्द जैसी समस्याएँ होती रहती हैं। इन समस्याओं को दूर करने के लिए बच्चों को इलायची वाले दूध का सेवन करवाएँ। यह गैस को कम करेगा और बच्चों को इलायची का दूध पिलाने से पेट को ठंडक मिलती है। नंबर तेईस, जिन बच्चों को कम उम्र में ही चश्मा लग गया है, उन्हें मिश्री, सौंफ और इलायची को दूध में डालकर बच्चों को पिलाना चाहिए। इससे आँखें स्वस्थ रहेगी और शरीर भी स्वस्थ रहेगा। नंबर चौबीस, बच्चे प्लास्टिक की वाटर बोतल में पानी पीते हैं, प्लास्टिक के टिफिन में खाना खाते हैं और घर में प्लास्टिक के कंटेनर में मसाले रखे जाते हैं। प्लास्टिक के तत्व खाने की चीज़ों में घुस जाते हैं। इससे हार्मोन्स प्रभावित होते हैं। नतीजा कम उम्र में लड़कियों को प्रिकोशियस प्यूटी का सामना करना पड़ता है। नंबर पच्चीस, पान के पत्तों का रस आंखों में डालने से आंखों का लालपन खत्म हो जाता है। नंबर छब्बीस, होठों का सूज जाना जल्दी गुर्दे खराब होने की निशानी होती है। नंबर सत्ताईस, रात को चेहरे पर दही की मालिश, दही की मलाई लगाकर सो जाने से चेहरे की झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं। नंबर अट्ठाईस, खाने में अंजीर और लहसुन का इस्तेमाल बराबर मात्रा में दो महीने तक करने से घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। नंबर उनतीस, दस ग्राम पीसी सौंफ को घी में मिलाकर सेवन करने से चक्कर आना बंद हो जाता है। नंबर तीस, हर रोज चुटकी भर काला नमक रोजाना खाने से दिल का दर्द नहीं होता है। नंबर इकतीस, कच्चा बादाम खाने से आंखों से संबंधित परेशानियां होती हैं। नंबर बत्तीस, सफ़ेद जीरे की सेवन से कैंसर का खतरा कम होता है। यह दिल के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर तैंतीस, गर्म दूध पीने के तुरंत बाद पानी पीने से आपको खांसी की बीमारी हो सकती है। नंबर चौंतीस, जंग लगी हुई लोहे की चीज़ों पर नींबू रगड़ने से जंग खत्म हो जाता है। नंबर पैंतीस, मूंछ के बालों का सफ़ेद होना शुगर होने की निशानी मानी जाती है। नंबर छत्तीस, हरी चाय में गुड़ डालकर पीने से चेहरे की झुर्रियाँ खत्म हो जाती हैं। नंबर सैंतीस, रात को मक्खन खाने से खाल मुलायम और चमकदार होती है। नंबर अड़तीस, अगर आपके बाल ड्राई हैं तो हफ्ते में एक बार बालों पर गर्म तेल की मसाज करें और बाद में गर्म तेल बालों को ड्राई होने से रोकेगा और उन्हें मुलायम बनाएगी।
नंबर उनतालीस, मेहंदी को कलर आने तक ही बालों पर लगे रहने दे, फिर धो ले। मेहंदी जितनी देर बालों में लगेगी, उतनी ही देर बालों की नमी सोखेगी। नंबर चालीस, कई बार एड़ियों में दर्द होने से चलने में कठिनाई होती है। ऐसे में 40 मिली सरसों के तेल में आधा चम्मच हल्दी, तीन चार कली लहसुन, थोड़ा सा नमक पका लें। अब इन तेल को छानकर हल्का गुनगुना करके सोते समय मालिश करें, दर्द से राहत मिलती है। नंबर इकतालीस, सर्दियों में बच्चों की सेहत के लिए तुलसी के चार पत्ते घिसकर 50 ग्राम पानी में मिलाकर सुबह के समय पिलाएँ, बच्चों को सर्दी नहीं लगेगी। नंबर बयालीस, सूरजमुखी के तेल को पैरों में मालिश करने से दर्द नहीं होता है। नंबर तैंतालीस, गाजर के जूस में नमक डालकर पीने से आँखों की कम हुई रोशनी लौट आती है। नंबर चौवालीस, किडनी स्टोन से दूर रहने के लिए नियमित तौर से खरबूजे का ड्रिंक का सेवन करें। नंबर पैंतालीस, चुकंदर में आयरन की मात्रा अधिक होती है, इसके नियमित सेवन से चेहरे पर ग्लो आता है। नंबर छियालीस, दिल के रोगियों के लिए करेले का ड्रिंक बहुत फायदेमंद होता है। नंबर सैंतालीस, अगर आप मसूर की दाल का नियमित तौर पर सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर में कभी भी खून की कमी नहीं होने देता है, साथ ही शरीर की कमजोरी भी दूर करता है। नंबर अड़तालीस, भोजन के बाद दोनों समय आधा चम्मच सौंफ चबाने से मुंह की अनेक बीमारियों और सूखी खांसी दूर होती है, साथ ही बैठी हुई आवाज़ भी खुल जाती है और गले की खराश भी दूर हो जाती है। नंबर उनचास, चाय के साथ हल्दी खाने से इंसान की मौत भी हो सकती है, इसलिए चाय के साथ कोई भी ऐसी चीज़ का सेवन ना करें जिसमें हल्दी की मात्रा ज़्यादा हो। नंबर पचास, अगर हल्के पीले रंग का पेशाब आता है तो आप अंदरूनी तौर पर स्वस्थ नहीं हैं। नंबर बावन, इमली खाने से दिमाग को ताकत मिलती है। नंबर तिरपन, सेब खाने से फौरन बाद पानी ना पिएं, क्योंकि ऐसा करने से गले का कैंसर हो सकता है। Thanks for watching.